अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मेरा Meesho Haul, जिसके अंदर आज बहुत सारी मेरी ना बुनियादी ज़रूरतें जो मेरे घर के लिए काफ़ी ज़रूरी थी और काफ़ी दिनों से मेरे पास नहीं थी, तो मैंने वो मंगाया है। तो वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और मैं ज़्यादातर शॉपिंग मीशो से करती हूँ। मीशो एक रीसेलिंग ऐप है जहाँ पे आप घर बैठे बैठे अर्निंग भी कर सकते हैं विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट। और अगर हम खुद के लिए परचेजिंग करते हैं वहाँ से तो हमें कम दामों में मिल जाता है प्रोडक्ट, क्योंकि वो एक रीसेलिंग ऐप है जहाँ पे हम मार्जिन जोड़ के कमाते हैं, ठीक है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ती है। तो और यहाँ से हाँ, प्रोडक्ट बाय करने का एक और बेनिफिट है कि हमारी और ख़ुद की सेफ्टी का ख्याल रखते हुए ये लोग प्रोडक्ट हम तक सेल करते हैं, हम तक के डिलीवर करते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हो। और आज जो भी प्रोडक्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बैक कैमरा से शेयर करूँगी, क्योंकि बड़े बड़े प्रोडक्ट्स भी है इसके अंदर जो कि मैं फ्रंट कैमरा से नहीं दिखा सकती। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। और ये सारे प्रोडक्ट के जो कोड है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएंगे। आप इजीली वो कोड मीशो के ऐप पे सर्च में टाइप करोगे तो वो प्रोडक्ट खुल के आपके सामने आ जाएगा। और जिन लोगों को रिसेल कैसे करते ये नहीं पता तो आगे आने वाली क्लिप को वॉच कर लीजिए।
तो मैंने एक ये लिया है, ये है वैसे तो बोलने के लिए है सुई धागा सेट, पूरा डब्बा। ये ज़्यादातर वो लोग यूज़ करते हैं जो मशीन वगैरह चलाते हैं घर के अंदर, क्योंकि ये उसी तरह से पूरा सेट बन के आया है, सब कुछ है इसके अंदर। तो ये ज़्यादातर वो लोगों के लिए अच्छा है जो घर में मशीन रख के कपड़े सीते हैं, जैसे बड़ी छोटी, लेकिन अपने जो डेली घर में कपड़े सीते हैं, छोटे छोटे मोटे जो सिलाई वगैरह खुल जाती है, तो उसके लिए मैंने ये मंगाया था। लेकिन आ, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें जैसे कि आप देख सकते हैं, सीज़र है, आ, ये क्या बोलते हैं, बॉबिन्स दी गई है चार पांच इसके अंदर, और ये सुई पुरोने वाला सुई पुरोने वाला दिया हुआ है ये, और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें बटन्स दिए गए हैं, कपड़ों को लगाने वाले बटन्स। और धागे तो इसमें बहुत सारे कलर के धागे हैं, मतलब कोई कलर इसमें छुटा हुआ ही नहीं है, सारे कलर के धागे। इसलिए मैंने कहा कि ये उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा है जो टेलर टेलर का काम करते हैं घर के अंदर, या जिनके घर में मशीन है, जो खुद के कपड़े खुद सीते हैं, तो उनके लिए अच्छा है। ये चौक है मार्जिन के लिए, जो उन आ, कटिंग के लिए निशान लगाते हैं। और इसके अंदर ये भी है, क्या बोलते हैं, दूसरे बटन्स जो होते हैं ना, ये ये इसको क्या बोलते हैं एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, तो ये भी दिया है। और साथ ही साथ इसके अंदर एक और चीज़ है जो मुझे समझ नहीं आई वो क्या है एग्जैक्टली, शायद से सिलाई उधेड़ने के लिए जो होता है ना, शायद मुझे ऐसा लग रहा है, बाकी मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है। ये क्या है आप लोग भी प्लीज़ कमेंट करके बताना, ठीक है। तो ये एक दिया है। और सुई का पूरा, जितनी तरीके की सुई होती है सिलाई के लिए यूज़ होती है, वो सिलाई के लिए पूरा पैकेट दिया है। टेप दिया है प्लास्टिक का ये, मेजरमेंट के लिए, माप लेने के लिए। ये देखिए, ये सुई के लिए पूरा ये दिया है। मैं भी बहुत दिन से सोच रही थी कि मैं वो घर की जो मिनी मशीन नहीं होती कपड़े सीने वाली, वो ले लूँ, बट नहीं, वो मेरे बस की बात है ही नहीं <laughs> कि ब्लॉगिंग के साथ इतना टाइम बचता ही नहीं है कि मैं कुछ करूँ। ये तो सिंपली जो अपने घर में तो थोड़ी बहुत सिलाई खुल जाती है या फिर कुछ कपड़े मुझे लूज़ होते हैं तो उसको फटाफट से एक सिलाई लगा दो और पहन लो अर्जेंट बेसिस पे, तो उसके लिए बहुत बेस्ट है। देख सकते हैं आप कितने सारे कलर के धागे और सारी चीज़ें एक साथ अवेलेबल हो गई हो और काफ़ी अच्छे प्राइस में। साइड में मैं प्राइस भी लगा दूँगी तो आपको इसका एक आइडिया बढ़ जाएगा कि ये कितने का आया है, मुझे कितने का रिसीव हुआ है। और साथ ही साथ ये एक मैंने मंगाया है, इसका तो मतलब इसके लिए मुझे बाबू की मदद लेनी पड़ी निकालने के लिए क्योंकि मैं शूट कर रही थी, इसलिए मैंने आज फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट नहीं किया, बैक कैमरा की हेल्प ली है। तो ये एक है, जैसे अभी ये जो काम करते हैं घर के अंदर लैपटॉप वगैरह का काम करते हैं उसके लिए भी अच्छा है। प्लस ये राइटिंग के लिए, मेरे मेरे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ इस उज़्मा की राइटिंग थी कि वो लिखेगी तो उसके लिए आसानी होगी, तो उस वजह से मैंने ये मंगाया है। इवन खाना खाने के लिए, मतलब मल्टीपर्पज़ ये यूज़ होगा और साथ ही साथ मैं कभी-कभी वीडियो भी शूट कर सकती हूँ ये इसके ऊपर मेरा छोटा ट्राइपॉड रख के, जैसे कभी मैं मेकअप वीडियो शूट करती हूँ तो सारी चीज़ें इधर उधर टहलती रहती है, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ। नीचे ये सेफ्टी के लिए ये दिया है, आ, क्या बोलते हैं इसको, थर्माकोल टाइप लगा हुआ है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और कितना 500 के अंदर कुछ ये मुझे मिला है, तो इसका भी प्राइस आपको साइड में देखने के लिए मिल जाएगा। वैसे तो प्राइस अप डाउन होते रहते हैं मीशो पे, तो लेकिन जिस प्राइस में मैंने बाय किया वो मैं साइड में लगा दूँगी। बहुत अच्छा वुडन है, इसकी पॉलिश भी बहुत अच्छी लगी मुझे, मल्टीपर्पज़ ये यूज़ हो जाएगा। उज़्मा के लिए ख़ास तौर पे मैंने ये सोच के मंगाया है, तो वो एक जगह बैठ के लिखेगी भी और एक जगह बैठ के खाएगी भी, तो ऐसा है। साथ ही साथ मैंने ये कलर बोर्ड का एक ये मंगाया है, क्या बोलते हैं, आई Eyeshadow पैलेट, जिसमें टोटल सिक्सटी शेड है, जैसे कि आप देख सकते हो। पहले मैंने ग्रीन एंड येलो का पैलेट हटाया और उसको ओपन करना भी कितना इजी है और बहुत अच्छे कलर्स है इसके अंदर, आप देख ही सकते हैं। मैं नज़दीक से आप लोगों को दिखा रही हूँ। और इसके अंदर पर्पल एंड पिंक शेड ये देख सकते हैं आप, मतलब सारे कॉम्बिनेशन के कलर इसके अंदर दिए गए हैं। ज़्यादातर पैलेट आजकल न्यूड में लोग ज़्यादा पसंद करते हैं लेना, लेकिन मुझे ये काफ़ी वक्त से लेना था क्योंकि मेरे पास सारे पैलेट जो है ना न्यूड में है, मतलब कि ऐसे कलरफुल पैलेट्स मेरे पास थे ही नहीं, तो मैंने ये फाइनली मंगा लिया। इसमें पूरा सिक्सटी शेड है, तो मैंने यहाँ पे कुछ शेड को उठाया है, कुछ शिमरी कुछ मैट, और आपको दिखा रही हूँ इसका पिगमेंट कैसा है। एक बार और लूँगी मैं कुछ और अलग कलर, लेकिन मैंने तीनों भी उठाया यहाँ पे, शिमर वाला भी उठाया, जो नहीं क्या Eyeshadow लगाने के बाद अपन ऊपर से लगाते हैं चमकी ग्लिटर ग्लिटर <laughs> वो, और फॉइल Eyeshadow बहुत अच्छा है, देखिए ना, मतलब काफ़ी अच्छा है।
और ये इसके भी प्राइस बहुत कम है, कुछ तीन सौ एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, उसके आसपास ही मैंने ये बाय किया है। तो बहुत अच्छा पड़ा है मुझे ये, तीन सौ के चार सौ एग्जैक्टली मुझे मालूम नहीं, मैं प्राइस लगा दूँगी इसका साइड में। तो एक ये मैंने मंगा लिया, बहुत अच्छा है, इसको बंद करना भी मैग्नेटिक है, मतलब खुद ब खुद चिपक जाता है वो फुट्टा, यानी कि जो उसका वो था पैक, उसके लिए अलग से पैकेजिंग नहीं है, वही उसका ढक्कन है। और साथ ही साथ ये जो देख रहे हो आप, ये तो एक जस्ट मैंने मतलब आप लोगों को बताने की कोशिश की है कि ये तो मैंने मंगाया अपने डेली यूज़ के लिए, क्योंकि ये मैं काफ़ी टाइम से लगा रही हूँ, काफ़ी, शायद मैं 2009 से लगा रही हूँ। मैं जब कैफ़े में काम करती थी तब से ये बॉडी स्प्रे मैं यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये, तो मैंने ये भी मंगाया है। और ये जो है, ये है मैं बहुत दिन से, बहुत दिन से, जब मतलब मेरी शादी नहीं हुई थी तब से सोचती थी कि ये जो है चीज़ है ये मेरे घर के पास होनी चाहिए, क्योंकि मुझे है ना बर्ड्स से प्यार है, लेकिन उसको कैद करके रखना मुझे पसंद नहीं, तो इसलिए मुझे ये लेना ही था कि मैं अपने दरवाजे के पास कहीं भी ये लटका दूंगी जवार बाजरा डाल के, तो चिड़िया आराम से सुबह सुबह खाना खा सकती है, तो ऐसा है।
तो ये है Meesho app. Meesho app India का नंबर वन रीसेलिंग ऐप है। ये उसका होम पेज है जैसे कि आप देख रहे हो। और नीचे अगर आप देखोगे तो होम के बाजू में कैटेगरी है, तो कैटेगरी पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सारी कैटेगरी अलग-अलग खुल के मिल जाती है। तो हम अगर हमें कुर्ता सेट चाहिए तो अलग कैटेगरी है, ब्यूटी आइटम्स, होम, किचन, तो हम किचन में चले जाते हैं। किचन में जाने के बाद भी अलग-अलग कैटेगरी आपको देखने के लिए मिल जाती है, किचन टूल, कुकवेयर वगैरह जो भी है सबकी अलग कैटेगरी है। इससे हमारी शॉपिंग ईजी हो जाती है। हम जाते हैं कटलरी में। अभी कटलरी में मैं गई हूँ तो मुझे ये देखिए, ये वुडन स्पून स्टैंड पूरा सेट है वुडन स्पून का, और ये भी पूरा सेट है वुडन स्पून का, जो कि मैंने पहले ये बाय किया था, आप लोगों के साथ शेयर भी किया है। बहुत अच्छा है। इसके अंदर हमें मसाला कूटने वाला वो बोलते हैं ना, खलबत्ता टाइप, वो भी मिल जाता है। ये बहुत अच्छा है। अभी फॉर एग्जांपल ये मुझे खुद बाय करना है तो मैं ऐड टू कार्ट करूँगी फ्री साइज़, और ये हो गया ऐड टू कार्ट, ठीक है। अब मैं जाऊँगी कार्ट में, और अगर ये मुझे पेमेंट ऑप्शन चूज़ करूँगी, कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है, पेटीएम, मैं ज़्यादातर पेटीएम करती हूँ तो मैं पेटीएम ही करूँगी और प्रोसीड पे क्लिक करूँगी। और यहाँ पे देखिए 261 था इसका प्राइस, लेकिन मेरे कुछ पॉइंट्स थे जो कि यहाँ पे डिडक्ट हुए, तो इसका प्राइस 222 बता रहा है। तो अब ये मुझे खुद बाय करना है तो मैं टू ट्वेंटी टू रुपीज़ में इसे बाय कर लूँगी। अगर ये मुझे रीसेल करना है तो मैं इसे टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में रीसेल करूँगी, ठीक है। तो मैंने डन पे क्लिक किया और यहाँ पे अभी प्रोसीड के बाद मैं अपने बायर का एड्रेस डालूंगी और ये प्रोडक्ट उनके घर चला जाएगा, मेरे बायर के। और ये सेवेंटी सेवन रुपीज़ ये मेरे मार्जिन है जो मेरे बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। तो इस तरह से हम मीशो के साथ काम कर सकते हैं विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट।